देखिए, इंडियन कोस्ट गार्ड में अगर आप Navik GD या Navik बीडी के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो इसमें देख लीजिए सिलेक्शन प्रोसेस क्या है और क्या Eligibility है, क्योंकि बहुतों को पता ही नहीं है क्या Eligibility है, क्या मांगता है इंडियन कोस्ट गार्ड। ठीक है, तो इंडियन कोस्ट गार्ड को हिंदी में भारतीय तटरक्षक कहते हैं। ये इंडियन नेवी का ही पार्ट होता है, लेकिन इसका सिलेक्शन प्रोसेस और इसमें Eligibility कुछ डिफरेंट होती है। तो आज हम पार्ट वन में बात करेंगे Navik GD और Navik डीबी। ठीक है, तो Navik GD में अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो देख लीजिए Navik GD में क्या Eligibility होती है और क्या इनका सिलेक्शन प्रोसेस होता है। देखिए, Navik GD के लिए आपकी उम्र 18 से 22 साल की होनी चाहिए। अगर आप एस सी एस टी हैं तो आपको 5 साल का रिलैक्सेशन मिलेगा और ओबीसी हैं तो 3 साल का। ठीक है, और एजुकेशन की बात करें तो आप ट्वेल्थ पास होने चाहिए, लेकिन मैथ और फिजिक्स होना चाहिए। अगर आपने ट्वेल्थ में मैथ और फिजिक्स नहीं लिया है तो आप इसमें अप्लाई मत करिएगा, फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अब देख लीजिए ईडब्ल्यूएस जो होता है इकोनॉमिकली वीक सेक्टर, वो कैंडिडेट कोई रिलैक्सेशन नहीं पाएंगे इसमें। और क्लास टेंथ और ट्वेल्थ जो है वो council of board of school education of India से वो होना सर्टिफाइड होना चाहिए। और passing subject math and physics is compulsory, math और फिजिक्स कंपलसरी होने चाहिए, ये ध्यान रखिएगा आप लोग। अब देख लीजिए एस सी एस टी और ओबीसी जो नॉन क्रीमी लेयर है और E W S category candidate such as candidate can still apply. ठीक है, मतलब एस सी एस टी और ओबीसी के लिए और ईडब्ल्यूएस के लिए कोई इन्होंने रिजर्वेशन नहीं दिया है, ये बात आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक है, ना पासिंग मार्क्स कंसेशन है ना एज रिलैक्सेशन है। एस सी एस टी कैंडिडेट को कोई एज रिलैक्सेशन नहीं दिया गया है, ना पासिंग मार्क्स कंसेशन दिया गया है। बस इनको क्या है, इनको जो एप्लीकेशन फीस है, ठीक है, उसमें छूट दी गई है, इनके लिए एग्जामिनेशन फीस में छूट दी गई है केवल। ठीक है, तो अब देख लीजिए सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें, Navik GD, GD मतलब होता है जनरल ड्यूटी। अब इसके बाद मैं आपको Navik बीडी के बारे में भी बताऊंगा, लेकिन पहले सिलेक्शन प्रोसेस देख लीजिए आप। अब Navik GD का जो सिलेक्शन प्रोसेस है जनरल ड्यूटी के लिए, तो उसमें देख लीजिए आप, सिलेक्शन के लिए पहले ये एक रिटन टेस्ट लेंगे। ठीक है, रिटन टेस्ट लेंगे, रिटन टेस्ट के बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा आपका। ठीक है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन उन्हीं का होगा जो रिटन टेस्ट में पास हो जाएंगे। ठीक है, अब देख लीजिए वैलिड ओरिजिनल आइडेंटिटी प्रूफ आपको लगाना पड़ेगा, आधार कार्ड हो या पैन कार्ड हो या आईडी हो या लाइसेंस हो, ठीक है। और colour print out admit card, black and white print out not allowed. Colour होगा आपका एडमिट कार्ड जो होगा वो कलर होना चाहिए, ठीक है। और दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, ठीक है, वो होंगे। अगर आप एस सी एस टी एप्लीकेंट हैं तो ओरिजिनल कास्ट सर्टिफिकेट होगा, ठीक है। और सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी, जो उनकी फोटोकॉपी होगी वो सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए। ये जितना मैं बता रहा हूँ इसका मैं पीडीएफ लिंक दे रहा हूँ अपने डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाके आप पूरा पढ़ लीजिएगा। मैं मेन मेन पॉइंट आपको बताए दे रहा हूँ, ठीक है। बायोमेट्रिक रिकॉर्डिंग होती है इन लोगों की, ठीक है। उसके बाद देख लीजिएगा, अगर आपने Navik GD में अप्लाई किया है, ठीक है, तो रिटन टेस्ट होगा स्टेज फर्स्ट और स्टेज सेकंड में, ठीक है। अब पासिंग मार्क्स देख लीजिए तीस प्लस बीस यानी पचास होने चाहिए अगर आप जनरल में हैं, आप ईडब्ल्यूएस हैं या ओबीएस हैं, ठीक है। अगर आप एस सी एस टी हैं तो आपको चवालीस मार्क्स लाने हैं। अब देख लीजिए passing in section first and second separately is compulsory, मतलब फर्स्ट और सेकंड जो इनका एग्जामिनेशन होगा उसमें जरूरी है आपको पास होना, ठीक है। अब दूसरा चीज आती है सेक्शन फर्स्ट का जो एग्जामिनेशन होता है उसमें मैक्सिमम मार्क्स साठ होंगे, पैंतालीस मिनट की ड्यूरेशन होगी, टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन साठ होंगे, ठीक है। सब्जेक्ट वाइज अगर बात करें तो मैथ से बीस क्वेश्चन आएँगे, साइंस से दस क्वेश्चन आएँगे, इंग्लिश से पंद्रह आएँगे, रीजनिंग से दस और जीके से पाँच आएँगे। अब अगर आप जनरल हैं, ईडब्ल्यूएस में हैं, ओबीसी हैं, तो आपको तीस नंबर लाने हैं पास करने के लिए, ठीक है। और सिलेबस आपका रहेगा क्लास टेंथ का सिलेबस रहेगा इसमें, ये ध्यान रखिएगा क्लास टेंथ का सिलेबस केवल होता है। अब सेक्शन टू का जो आपका एग्जामिनेशन होगा, जब आप सेक्शन फर्स्ट में पास हो जाएँगे तो ये मैक्सिमम मार्क्स होता है पचास नंबर का, इसमें तीस मिनट का ड्यूरेशन होती है, टोटल नंबर आप क्वेश्चन होते हैं पचास, ठीक है। और मैथ से पच्चीस पूछे जाते हैं, फिजिक्स से पच्चीस, मैथ और फिजिक्स से पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं। आप अगर जनरल में हैं, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट हैं या ओबीसी हैं तो आपको बीस नंबर लाने हैं। आप एससी एसटी में आते हैं तो आपको केवल सत्रह नंबर लाने हैं। अब इसमें जो होगा सेक्शन टू में वो क्लास बारह की मैथ फिजिक्स का सिलेबस आता है, ठीक है। तो जो सेक्शन फर्स्ट का एग्जामिनेशन होगा उसमें क्लास टेंथ का सिलेबस आएगा और सेक्शन टू में आपका आएगा क्लास ट्वेल्थ का मैथ और फिजिक्स। जैसा कि हम बता चुके हैं कि आपने मैथ फिजिक्स लिया है अगर ट्वेल्थ में तभी आप अप्लाई कर सकते हैं, बायो के कैंडिडेट इसमें अप्लाई ना करें।
अब देख लीजिए there is no negative marking in written examination test, ठीक है। अब इसमें बहुत बढ़िया चीज है कि इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं होती है, ठीक है। अब in case of two or more candidate having the same marks in stage first, then the tie will be broken in step as follows, where tie is broken next stage will not be proceed. अब अगर जो मेरिट बनेगी उसमें सेक्शन फर्स्ट में अगर दो कैंडिडेट के सेम मार्क्स हैं तो उसमें छटाई कैसे होगी, तो देख लीजिए candidate scoring more marks in section first, candidate scoring more aggregate percentage in class twelfth up to three decimal places, ठीक है। तो उसमें क्लास ट्वेल्थ की मेरिट देखी जाएगी, क्लास ट्वेल्थ में उसके कितने परसेंटेज हैं। अब देख लीजिए candidate older in age will be higher in merit. अगर दो कैंडिडेट में मेरिट बराबर आ रही है तो उसमें जिसकी एज ज़्यादा होगी वो कैंडिडेट को प्रायोरिटी दी जाएगी सिलेक्शन में। अब स्टेज टू की बात कर लें तो स्टेज टू में जो फिजिकल फिटनेस टेस्ट होगा आपका, ठीक है, उसमें देख लीजिए 1.6 किलोमीटर की दौड़ कराई जाएगी आपको, जो आपको सात मिनट में करनी है, ठीक है। ये फिजिकल फिटनेस टेस्ट जो होगा ये तीन टेस्ट होंगे इसमें, ठीक है। और उसके बाद आपका 20 स्क्वाट यूपीएस उठक बैठक, मतलब 20 उठक बैठक आपसे कराई जाएँगी और 10 पुशअप कराए जाएँगे, ठीक है। तो इनमें जब आप पास हो जाएँगे तो ये आपका फिजिकली फिटनेस टेस्ट हो जाएगा। उसके बाद आपका आता है डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन, ठीक है। अब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की बात कर लें तो इसमें आपके पूरे डॉक्यूमेंट्स, आपने टेंथ की टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट, ठीक है, आधार कार्ड, पैन कार्ड, जो भी आप आईडी लगाएँगे, आप एस सी एस टी हैं तो कास्ट सर्टिफिकेट, तो इस तरह आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होते हैं। अब देख लीजिए इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट डेट क्या है, चीज क्या है कि the date of issue of all document has to be closing date of application और any date period to closing date of application. The validity of all the uploaded documents has to be at least up to इकतीस अगस्त तेईस, ठीक है। तो इन्होंने जो वैकेंसी निकालने जा रहे हैं ये उसकी इन्होंने डेट डाली है अभी इकतीस अगस्त 2023 से पहले सारे डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड कर देने होंगे, ठीक है। अब इसमें देख लीजिए इनिशियल मेडिकल एग्जामिनेशन, ठीक है, इनका जो अपना ये मेडिकल एग्जामिनेशन कराएँगे, ठीक है, तो उसमें अगर आप अनफिट हैं, ठीक है, अगर आप उसमें अनफिट हैं तो आपको 21 दिन का समय मिलेगा, ठीक है। और विद इन बयालीस डेज if temporarily unfit, अगर आप उसमें ज़्यादा अनफिट हैं तो आपको बयालीस दिन का मिलेगा टेम्परेरी अनफिट के लिए, ठीक है। इसमें आप अपनी जो कमी है वो दूर कर सकते हैं। अब स्टेज थर्ड में आ जाएगी, आप स्टेज फर्स्ट और स्टेज सेकंड में जो भी परफॉर्मेंस होगी उसके बाद स्टेज थर्ड आपकी होगी, उसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, जैसा बता चुका हूं मैं आपको, ठीक है। फिर उसका फाइनल मेडिकल होता है इनका। अब फाइनल मेडिकल जो एग्जामिनेशन होता है इनका वो आईएनएस चिल्का, ठीक है। अब who are not found medically fit in the final medical examination at INS Chilka, जो इनका इंस्टीट्यूट है, तो वो ट्रेनिंग के लिए नहीं भेजे जाएंगे, ठीक है। लेकिन वो अपील कर सकते हैं। An appeal is permitted for medically unfit candidate after the final medical examination at INS Chilka and will be given an opportunity to appeal against the finding if they so desire at military hospital at decide by coast guard, ठीक है। इसमें देख लीजिए आप अगर अनफिट हैं तो जो आईएनएस चिल्का इनका होता है इंस्टीट्यूट, उसमें आप अपील कर सकते हैं। उस अपील के बाद क्या होगा, जो मिलिट्री हॉस्पिटल होते हैं वहां से आपका एक एग्जामिनेशन करा दिया जाएगा फाइनल मेडिकल, अगर उसमें आप पास होते हैं तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। अब स्टेज फोर जो है वो फाइनल स्टेज है, वो देख लीजिए आप। The candidate who clear stage third and stand in merit as per the vacancy available will be provisional training in INS Chilka. INS Chilka इनका इंस्टीट्यूट है जहाँ पे ट्रेनिंग देते हैं, ठीक है। और the candidate are to submit all the original documents आपको जमा करने पड़ेंगे, जो भी आपके बोर्ड और यूनिवर्सिटी की मार्कशीट वगैरह होंगी, ठीक है, वो इंडियन कोस्ट गार्ड में आपको जमा करनी पड़ेंगी ओरिजिनल। अब इसमें एक देख लीजिए, candidate will be terminated from service if the document गड़बड़ निकले, आपके डॉक्यूमेंट्स कोई भी गड़बड़ निकलता है क्योंकि जांच कराते हैं तो आपको टर्मिनेट भी किया जा सकता है। तो ये जानकारी आप लोगों को अगर अच्छी लगी हो, ठीक है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो इसलिए इसको मैंने पार्ट में बनाया है। अब पार्ट सेकंड में मैं Navik बीडी और यांत्रिक के बारे में आपको Eligibility और सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बता दूंगा। तो अगर आप वो जानकारी जानना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह जॉब और कैरियर से रिगार्डिंग खबर के साथ। जय हिंद, जय भारत।